हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त औषधि लेकर आया हूँ और आप लोग इसे पहचानते ही होंगे। ये कौंच का बीज है मेरे दोस्तों। ये बहुत ही गजब का काम करता है और ये बीमारी को भी ख़त्म करता है, जैसे कि शीघ्रपतन, पेनिस में तनाव नहीं आता है, नसों की कमजोरी हो गई है, स्पर्म हमेशा निकलते ही रहता है। ये कौंच का बीज वीर्य को गाढ़ा भी करता है और बहुत ही कम समय में वीर्य को गाढ़ा कर देता है। दोस्तों, आप लोगों की जो भी समस्या है वो जड़ से ख़त्म हो जाएगी। ये काम शक्ति को भी बढ़ाता है और शरीर में ताकत भी बहुत लाता है। एक बात और आप लोग जान लीजिए, किन लोगों को ये नुस्खा नहीं लेना चाहिए। दोस्तों, जिन लोगों को बवासीर की समस्या है उन सभी लोगों को ये नुस्खे का सेवन नहीं करना चाहिए। ये बच्चों को भी सेवन नहीं कराना चाहिए, क्योंकि कौंच का बीज बहुत गर्म होता है, इसलिए बच्चों को सेवन न कराएं। आज जो लोग हमेशा सोच में यानी तनाव में रहते हैं उन लोगों के लिए भी कौंच का बीज बहुत ही लाभकारी है, जिससे दिमाग शांत रहता है। इस बीज का सेवन जरूर करें। दोस्तों, ये जड़ी बूटी यौन क्रिया को लिए बहुत ही शक्तिशाली माना गया है और कौंच का बीज सेक्स पावर बढ़ाने के लिए ज़बरदस्त है। इसको कुछ दिनों तक सेवन करने से ही कमजोरी, नामर्दी, ढीलापन और शीघ्र पतन समस्या बहुत ही जल्द दूर हो जाती है। और ये सेक्स टाइम को भी बढ़ाता है दोस्तों, और ये वीर्य गा-, वीर्य गाढ़ा करके शुक्राणु की संख्या को भी बढ़ा देता है। इसे आप अच्छी तरह समझ लीजिए कैसे आपको सेवन करना है। दोस्तों, ये कौंच का बीज, इसके बीज का पाउडर बनाना है अच्छी तरह से, और पाउडर बनाकर इसको पाँच से छः ग्राम की मात्रा में दूध से लेना है। खाना खाने के बाद भी ले सकते हैं और खाली पेट भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और सुबह शाम लेना है दोस्तों। जिन लोगों के शरीर में गर्मी रहती है वो लोग इसका सेवन शाम को करें, क्योंकि शाम को करेंगे तो आप सोएंगे, उस समय आपकी दवा अच्छी काम करेगी, क्योंकि शरीर में गर्मी कम रहेगी। ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो इनका प्रयोग तो बता ही देते हैं और कहते हैं अश्वगंधा इस्तेमाल करो, शतावर इस्तेमाल करो, कौंच का बीज इस्तेमाल करो, ऐसे बहुत औषधि बता देते हैं, मगर इसका साइड इफ़ेक्ट के बारे में नहीं बताते हैं। इससे बहुत लोगों को दिक्कत आ जाती है और आ भी सकती है। अगर आप लोग को मालूम नहीं रहेगा कौन सा औषधि किस प्रकृति का है, कौन सा गर्म है, कौन सा ठंडा है, और आप किसी के बताए हुए खाएंगे तो आपको नुकसान तो करेगा ही। तो कभी भी कोई भी दवा खाएं आप लोग सलाह लेकर खाएं, जिससे आप लोग को फ़ायदा अच्छा मिले। यदि आप लोग इस चीज़ को नहीं जानेंगे तो आपको हो सकता है नुक-, आपको नुकसान भी कर सकता है। यदि आप लोग इस चीज़ को नहीं जानेंगे तो आपको नुकसान भी कर जाएगा दोस्तों।
दोस्तों, अगर आप लोगों को कौंच के बीज कहीं भी मिल जाए तो इसका सेवन ज़रूर करें, बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा आप लोगों को। बहुत ही कम दिन में गजब का रिस्पांस मिलेगा। आप लोग इसका इस्तेमाल करेंगे तो आप खुद हैरान हो जाएंगे कि ऐसा नुस्खा मिल गया कि हमारी समस्या ठीक हो गई। दोस्तों, अगर आप लोगों को नुस्खा मिल जाए तो आप अच्छी तरह से प्रयोग करें, आप लोगों की समस्या ठीक हो जाएगी। दोस्तों, अगर आप लोगों के नुस्खा नहीं मिल पा रहा है और आप लोगों को बनाने में दिक्कत हो रही है तो आप लोग मुझसे संपर्क करके ये सारी समस्या का इलाज करवा सकते हैं। दोस्तों, उम्मीद करते हैं मेरी वीडियो आप सबको पसंद आई होगी। यदि पसंद आई है तो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन घंटी दबा दें, क्योंकि जो भी वीडियो ऐसा अपलोड हो आप लोगों को सबसे पहले मिले। अगर कोई सवाल हो तो कमेंट के माध्यम से पूछिए। मेरी यही कामना है आप सब स्वस्थ रहें। नमस्कार मेरे दोस्तों।